हेलो बच्चों।
कि कोई रूट समझता है, कोई सलूशन समझता है। कि कोई रूट समझता है, कोई सलूशन समझता है। इस Quadratic की बेचैनी तो तुम्हारा भाई समझता है कि कभी ट्रिगो से थी वही शिकायत है Quadratic से, कभी जो ट्रिगो से थी वही शिकायत है Quadratic से। मेरी तारीफ करती है मोहब्बत क्यों नहीं करती, मेरी तारीफ करती है मोहब्बत क्यों नहीं करती। सो, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी हूं एकदम भन्नाट। फर्स्ट लेक्चर में हमने बेसिक टर्म्स सीख ली थी। सेकंड लेक्चर की शुरुआत करेंगे बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सिंपल, एक बेहतरीन रूट्स निकालने के मेथड से, श्रीधराचार्य मेथड से। श्रीधराचार्य ने, श्री श्रीधराचार्य ने हमें Quadratic इक्वेशन के रूट्स निकालने का बड़ा शानदार फॉर्मूला दिया था। तो मैं उस फॉर्मूला की डेरिवेशन करके तुमको दिखाऊंगा, उसके बाद फिर हम चीजों को आगे सीखेंगे। सबसे पहले तो Quadratic इक्वेशन के रूट्स निकालने का जो फॉर्मूला होता है minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, मैं इसकी डेरिवेशन करके दिखाऊंगा। उसके बाद फिर हम रूट्स के बारे में और आगे जानकारी जुटाएंगे। ठीक है, अगर हमारे पास एक Quadratic इक्वेशन ले लें a x square plus b x plus c equal to zero, तो देखिए श्रीधराचार्य ने क्या किया, उसने क्या किया, उसने होल स्क्वायर यहां पे कंप्लीटिंग द स्क्वायर करने की कोशिश की। उसने सबसे पहले इस इक्वेशन को a से डिवाइड कर दिया, ठीक है ना। इसको जब a से डिवाइड करोगे तो आपको ये कुछ ऐसी नजर आएगी, ठीक है ना। अब x स्क्वायर प्लस, जब भी किसी Quadratic इक्वेशन में ना आपको जब होल स्क्वायर कंप्लीट करना हो तो यही तरीका होता है। एक इक्वेशन में होल स्क्वायर कंप्लीट करना हो ना तो पहले आप एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से डिवाइड करके फिर आगे जैसे मैं बता रहा हूं वैसे सोल्व कर लें। और किसी एक्सप्रेशन में होल स्क्वायर कंप्लीट करना हो तो इस ए को कॉमन ले लें, ठीक है। खैर, ये जो b बाय ए है ना, इसको लिख दिया two into b by two a. क्या लिख दिया, two into b by two a into x plus c by a तो है ही। क्लियर है जी? अरे बात बिल्कुल समझ में आ रही है ना। अब देखिए x square plus Two into b by two a into x. ये जो b by two ए है ना, इसका b by two ए का जो होल स्क्वायर है ना, वो मैंने एक बारी तो जोड़ दिया और एक बारी कर दिया minus. B by two a का होल स्क्वायर एक बारी तो प्लस कर दिया, एक बार माइनस कर दिया, बात वही रहेगी। और प्लस सी बाय ए को यों का यों कॉपी कर दिया, ठीक है। अब यहां पे देखिए, इस क्वांटिटी पे अगर आप अपनी नजरें दौड़ाओगे तो आपको लगेगा कि यार ये तो एक बड़ी खूबसूरत क्वांटिटी बन गई है, x plus b by two a का होल स्क्वायर। ये क्या बन गया है, x plus b by two a का होल स्क्वायर। और यहां पे इस क्वांटिटी को ध्यान से देखिए आप, इसमें अगर मैं डिनोमिनेटर में लिख दूं ना फोर ए स्क्वायर है ना, फोर ए स्क्वायर एलसीएम लेकर के, तो यहां आ जाएगा फोर ए सी और यहां आ जाएगा minus b square equal to zero, ठीक है। Four a c minus b square upon four a square. अब ये वाली क्वांटिटी को राइट में लेके जाना चाहता हूं मैं, लेफ्ट में रहेगा x plus b by two a का होल स्क्वायर और राइट साइड में क्या हो जाएगा, इधर जाके ये प्लस है माइनस का हो जाएगा, तो इसको लिख सकते हैं अपन b square minus four a c upon four a square. Clear है? अब ये वाला जो स्क्वायर है ना, इस स्क्वायर को अगर यहां से रिमूव करोगे तो इस साइड में क्या हो जाएगा, प्लस और माइनस का हो जाएगा under root of b square minus four a c upon four a square, और लेफ्ट साइड में स्क्वायर तो हट ही गया है, तो ये हो जाएगा x plus b by two a. Clear है जी? ये जो plus b by two a जो लेफ्ट में है, इसको राइट में अगर मैं लेकर के गया तो ये हो गया राइट में जाके minus b by two a plus minus, जो न्यूमरेटर है उसको लिखा रहने दिया under root b square minus four a c, और डिनोमिनेटर का जो फोर ए स्क्वायर है ना, इसके ऊपर भी रूट लगा हुआ है, तो रूट से बाहर निकाल के इसको टू ए लिख दिया। तो यहां पे अगर x को नोटिस करें तो ये हो जाएगा minus b plus minus under root of b square minus four a c divide by two a. यहां पे ये जो x निकालने का फॉर्मूला बना है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, इसी को बोलते हैं श्रीधराचार्य फॉर्मूला या फिर श्रीधराचार्य मेथड। बात समझ में आ रही है? अब देखिए ये जो रूट के नीचे वाली जो क्वांटिटी है ना, ये जो रूट के नीचे वाली क्वांटिटी ना b square minus four a c, ये बड़ी खास क्वांटिटी होती है। इस क्वांटिटी की क्या खास बात है, ये Quadratic इक्वेशन के रूट्स का नेचर बता देती है। क्या बता देती है? रूट्स का नेचर बता देती है।
कैसे नेचर बताती है, क्या नेचर बताती है, करेंगे बात मगर कुछ समय के बाद। पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये बड़ी इंपॉर्टेंट क्वांटिटी है, b square minus four A C. ये जो b square minus four A C quantity है ना, b square minus four A C, ये बड़ी शानदार क्वांटिटी है। इसको मान लेते हैं कुछ समय के लिए, इसको शॉर्ट नाम दे दिया, इसको डी मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? डी। इस b square minus four A C को डी मान लेते हैं। हम नहीं मान रहे, पूरी दुनिया ने इसको डी माना गया है। मोदी जी भी इसको डी के नाम से जानते हैं। यहां पे डोनाल्ड ट्रंप भी इसको डी के नाम से ही बुलाते थे। B square minus four A C D होता है। और कालीन भैया, मुन्ना भैया, सब लोग, चाहे कोई भी क्यों ना हो, b square minus four A C, सब लोग इसको डी के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। ये मेरी मर्जी की बात नहीं है, ये सब लोग इसको डी के नाम से जानते हैं, पूरा पूरा वर्ल्ड इसको डी के नाम से जानता है। तो डी क्या है? Don, b square minus four A C. तो क्वाड्रेटिक का डॉन है ये, b square minus four A C. D for, D for don, <laughs> D for don नहीं होता, डी फॉर डिस्क्रिमिनेंट होता है। डी फॉर क्या होता है? Discriminant. D for discriminant, D for discriminant. ये जो b square minus four A C quantity है ना, इसको डी का नाम दे दिया, डी को बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट। ये जो डिस्क्रिमिनेंट है ना b square minus four A C, quadratic में ये बड़ी खूबसूरत वैल्यू होती है, इसके ऊपर क्वाड्रेटिक के रूट्स का नेचर डिपेंड करता है, तो इसको एक स्पेशल स्थान दिया गया है क्वाड्रेटिक चैप्टर में, ठीक है, डी को b square minus four A C. तो ये जो x है ना, इस x की वैल्यू को आप यूं भी लिख सकते हो, minus b plus minus under root d by two a. आप अगर इसको ऐसे भी लिख देंगे तो भी आपको, तो भी कोई परेशानी नहीं है, ठीक है ना, लिख सकते हैं आप। तो यहां पे देखिए x होगा minus b plus minus root d by two a, ठीक है। अच्छा यहां पे देखिए दो रूट्स आ चुके हैं, यहां पे देखिए दो रूट्स आ चुके हैं। एक तो आ चुका है x is equal to minus b plus root d by two a, और दूसरा रूट आ चुका है x equal to minus b minus root d by two a. यहां पे आप साफ साफ देख सकते हैं कि इस क्वाड्रेटिक के दो रूट्स आ चुके हैं। दो रूट्स ही होते हैं क्वाड्रेटिक के, हर क्वाड्रेटिक के दो रूट्स होते हैं, ये बात अपने को समझनी है। हर क्वाड्रेटिक के दो रूट्स होते हैं। Every quadratic equation, every quadratic equation will have two roots, will have two roots. Her quadratic equation के दो रूट्स होते हैं। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? ये वाला एक रूट है, इसको अल्फा मान, मान सकते हैं, इस रूट को अपन बीटा मान सकते हैं, ठीक है ना, इस रूट को अपन x1 मान सकते हैं, x2 मान सकते हैं। जब क्वेश्चन वगैरह सोल्व करते हैं ना, तो जनरली दो रूट्स को अल्फा बीटा ले लेते हैं, x1 x2 ले लेते हैं, ठीक है ना। अलजेब्रिक तरीके की कैलकुलेशंस को सोल्व करने के लिए हम मोस्टली अल्फा बीटा रूट्स ले लिया करेंगे, x1 x2 का भी ले लिया करेंगे, ठीक है जी। तो ये तो था श्रीधराचार्य मेथड रूट्स निकालने का।
ठीक है ना। अब जो है एक बार अपन ये देख लेते हैं कि यार Quadratic इक्वेशन के जो कोफिशिएंट होते हैं ना और जो रूट्स होते हैं उनमें क्या रिलेशन होती है। मतलब एक Quadratic इक्वेशन है ना, a x square plus b x plus c equal to zero, ये Quadratic इक्वेशन है। अच्छा ये मालूम है इसका ए जीरो नहीं हो सकता, ठीक है ना। यहाँ पे भी देख लें आप, ए डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है तो ए जीरो हो गया तो भाई दो रूट नहीं आने वाले फिर आपके, है ना, यहाँ पे डिफाइन ही नहीं होंगी दो वैल्यूज। तो यहाँ पे देखिए ए, यहाँ पे वैसे तो अभी आप समझदार हो चुके हो, मैं ना भी लिखूं तो समझ जाना चाहिए कि ए जीरो नहीं होगा, ठीक है ना। अगर मैं कभी नहीं लिखता, एक Quadratic की बात कर रहा हूं तो आप समझ जाना कि यार ए जीरो नहीं है। फिर भी मेरी आदत अच्छी है, मैं हमेशा लिख देता हूं कि ए जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। तो ए जो है ना वो जीरो नहीं हो सकता। अब इसने कहा कि इस Quadratic के जो रूट्स होंगे और इस Quadratic के जो कोफिशिएंट्स होंगे, कोफिशिएंट्स कौन से हैं, ए बी और सी। ये लीडिंग कोफिशिएंट है, कांस्टेंट टर्म है, ये एक्स का कोफिशिएंट है। तो यहाँ पे जो ए बी सी है ना, ए बी सी, ये होते हैं coefficient of the quadratic equation. ये हैं आपके coefficients of the quadratic equation, ठीक है। अच्छा, इस Quadratic इक्वेशन के मान लेते हैं यार कि इसके दो रूट हैं अल्फा और बीटा, ठीक है ना। इनके कौन कौन से दो रूट अल्फा बीटा हैं यार, एक रूट तो ये है, इसको अल्फा मान लेते हैं और इस रूट को क्या मान लेते हैं, बीटा मान लेते हैं। मान लेते हैं यार, तुम भी क्या याद रखोगे, let two roots are, let two roots of this quadratic equation, of this quadratic equation are alpha and beta, alpha और बीटा। ये जो quadratic equation a x square plus b x plus c equal to zero है ना यार, इसके जो दो रूट्स हैं ना वो मैंने मान लिए अल्फा और बीटा। और मेरी आदत है मैं रूट्स को ऐसे लिख देता हूं, तीर का निशान लगा करके एक रूट यहां पे लिख देता हूं अल्फा हो गया और दूसरा रूट ये हो गया बीटा। तो यार आगे से अगर मैं यूं तीर का निशान लगा करके यूं अगर मैं वैल्यूज लिख दूं ना तो समझ जाना भाई ने रूट्स लिखे हैं। क्या लिखे हैं, रूट्स लिखे हैं। इस प्रकार से मैं यूं तीर का निशान लगा करके दो वैल्यूज लिख दूं ना तो समझ जाना रूट्स लिखे हैं। इसके रूट मैंने मान लिए एक अल्फा है एक बीटा है। आप लोगों ने टेंथ क्लास में एक थ्योरम पढ़ी होगी, है ना, आप अच्छे बच्चे हैं, आपने जरूर पढ़ी होगी, मुझे मालूम है। फैक्टर थ्योरम आपने सीखी होगी, फैक्टर थ्योरम। थोड़ा दिमाग पे जोर डालिए यार कि वो फैक्टर थ्योरम जो आपने सीखी थी वो क्या थी। सीखी तो आपने है, ये तो मुझको मालूम है, थोड़ा दिमाग पे जोर डालिए यार। दिमाग पे जोर डाला कि नहीं डाला, है ना।
डाल दिया। फैक्टर थ्योरम ये कहती है कि अगर x इक्वल टू अल्फा किसी पोलिनोमियल का रूट है, if x equal to alpha is the root of the polynomial, ये पोलिनोमियल के लिए वैलिड होती है, है ना। ऐसा नहीं है कि ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन में भी लगा दो यार, ऐसा नहीं होता, ठीक है ना। If x equal to alpha is the root of a polynomial, एक कोई पोलिनोमियल हो ना x में, if x equal to alpha is the root of a polynomial in x, then x minus alpha will be the factor of that polynomial. Then x minus alpha will be the factor, will be the factor of the polynomial. ये बात अपने को समझनी है। अगर x इक्वल टू अल्फा एक रूट है, यहाँ पे जो मेन बातें क्या हैं ये मैं हाईलाइट कर देता हूं। अगर x equal to alpha root है ना, तो x माइनस अल्फा जो है ये एक फैक्टर होगा। ये बात अपने को समझनी है। किसी भी पॉलिनोमियल में अगर x equal to alpha root है तो x माइनस अल्फा उस पॉलिनोमियल का फैक्टर होगा, ठीक है। तो यार यहां पे भी मैंने सीख लिया कि अगर अल्फा और बीटा इसके रूट्स है ना, तो एक बात तो तय है कि x माइनस अल्फा एक फैक्टर होगा, is a factor, x minus alpha एक फैक्टर होगा इस क्वाड्रेटिक का, और दूसरा x माइनस बीटा ये दूसरा फैक्टर होगा, this is the other factor of this quadratic equation. तो यार x इक्वल टू अल्फा और x इक्वल टू बीटा इसके रूट हैं, तो फैक्टर थ्योरम ने हमको सिखाया है कि x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा इसके फैक्टर्स होंगे। क्या होंगे? फैक्टर्स होंगे। और यार हम जानते हैं कि क्वाड्रेटिक के दो ही फैक्टर होते हैं, क्वाड्रेटिक के दो लीनियर फैक्टर होते हैं, क्यूबिक के तीन लीनियर फैक्टर होते हैं, डिग्री चार के चार लीनियर फैक्टर होंगे और डिग्री सौ दे दोगे तो उसके सौ लीनियर फैक्टर होंगे। तो a x square plus b x plus c के दो फैक्टर होते हैं और वो हमको मिल गए यार x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा। यहां पे देखते हैं, थोड़े मजे लेते हैं। A x square plus b x plus c, इसका एक फैक्टर तो x माइनस अल्फा हो गया, दूसरा फैक्टर x माइनस बीटा हो गया, और यार यहाँ पे लीनियर फैक्टर हो गए दो, दो ही होते हैं, लेकिन कोई कांस्टेंट इसका एक्स्ट्रा फैक्टर मिल सकता है। यहाँ पे वेरिएबल फैक्टर्स की बात कर रहा हूं मैं, वेरिएबल टर्म्स में दो लीनियर फैक्टर होते हैं, लेकिन कोई कांस्टेंट जैसे चार पांच ऐसे कोई और फैक्टर भी हो सकता है। तो यार x minus alpha into x minus beta जब करोगे ना, तो यहां से देखिए x into x x square आएगा, मगर आना ए एक्स स्क्वायर चाहिए, तो इसका मतलब तो यार बात साफ साफ है, एक एक्स्ट्रा फैक्टर ए भी मिलेगा इसका, है ना। तो x into x x square और फिर ए से मल्टीप्लाई होके देखिए ए एक्स स्क्वायर मैच कर गया ना, तो इसका मतलब ये बात समझ में आ गई कि अब लेफ्ट और राइट एकदम भन्नाट तरीके से इक्वल हो गई हैं। तो a x square plus b x plus c को हमने एक्सप्रेस कर दिया इसके फैक्टर्स की भाषा में, इसको लिख दिया a into x minus alpha into x minus beta. वो मेरी तारीफ करती है मगर मोहब्बत नहीं करती। कोई बात नहीं, आप पढ़ते रहें, चीजों को जानते रहें, तुम्हारी तारीफ भी होगी, तुमसे मोहब्बत भी होगी, क्वाड्रेटिक प्यार करने लगेगी। टेंशन लेने का नहीं, टेंशन देने का, ट्रिगो से घबराने का नहीं, ऐसे ही क्वाड्रेटिक से घबराने का नहीं, क्वाड्रेटिक से प्यार करने का। A x square plus b x plus c, इसको मैंने एक्सप्रेस कर दिया a into x minus alpha into x minus beta, ठीक है। अब यार यहां पे देखिए आप, a x square plus b x plus c, अब क्या किया, ये जो ब्रैकेट्स है ना इनको मैंने ओपन कर दिया, तो ये हो गया x square minus alpha plus beta x plus alpha beta. भाई ने एकदम सीधा इसको ओपन करके सिंप्लीफाई करके लिख दिया, ठीक है जी। तो कुल मिलाकर के लेफ्ट साइड तो a x square plus b x plus c है ही, राइट साइड ध्यान से देखोगे तो हो गई a x square minus a alpha plus beta x plus a alpha into beta. यार देखिए लेफ्ट और राइट बराबर है ना, लेफ्ट और राइट बराबर है तो कंप्लीटली एकदम बराबर होंगी, लुक वाइज भी सही, लुक वाइज भी इक्वल है ये दोनों की दोनों, और वैल्यू वाइज भी इक्वल। इनकी दोनों की जो लुक्स है ना, दोनों की लुक्स एकदम डिट्टो मैच करनी चाहिए, तो डिट्टो लुक मैच तो कर भी रही है, A x square A x square के साथ मैच कर रहा है। अब आप बोलोगे यार ये भी इसके साथ मैच करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। कंपेयर कर दें कोफिशिएंट्स को ना, कंपेयर कर दें कोफिशिएंट्स को, कंपेयरिंग द कोफिशिएंट्स, इसके कोफिशिएंट्स को कंपेयर करना ही चाहिए। इसके कोफिशिएंट्स जो है ना वो इसके कोफिशिएंट इसके बराबर होने ही चाहिए क्योंकि दोनों सेम चीज हैं। तो x का कोफिशिएंट इस तरफ है b, ठीक है ना, x का कोफिशिएंट इस तरफ b है और इस तरफ कितना है, minus a alpha plus beta है। और यहां पे देखें कांस्टेंट टर्म यहां पे c है और यहां कांस्टेंट टर्म को देखा तो कितनी है, a इंटू अल्फा बीटा है। तो यार यहां से देखिए, यहां से देखिए जो अल्फा प्लस बीटा है ना, अल्फा प्लस बीटा वो मिला अपने को b by minus a, minus b by a. और यार यहां पे देखिए जो अल्फा बीटा है ना वो मिल गया c बाय ए। यहां से देखिए जो अल्फा बीटा मिल गया है c बाय ए। अरे गजब हो गया भाई, ये सम ऑफ रूट्स है, ये प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है, हमने डिराइव कर दिया है फॉर्मूला, ये हमको मिल गया है सम ऑफ रूट्स।
ये हमको सम ऑफ रूट्स मिल गया है माइनस बी बाय ए के इक्वल, और ये प्रोडक्ट ऑफ रूट्स मिल गया है भाई, ये मिल गया है product of roots. Product of roots किसके बराबर है, सी बाय ए के इक्वल है। तो कुल मिलाकर के यार अगर कोई भी Quadratic इक्वेशन लिखी हो ना तो उसके रूट्स और कोफिशिएंट में, यही तो हमारा टॉपिक था ना कि रूट्स और कोफिशिएंट्स में क्या रिलेशन होती है। बड़ी सिंपल रिलेशन होती है कि रूट्स का जो सम होता है ना वो माइनस बी बाय ए के बराबर होता है, और रूट्स का जो प्रोडक्ट होता है ना वो सी बाय ए के बराबर होता है। तो यहां से अपन ने सीख लिया कि सम ऑफ रूट्स, जो सम ऑफ रूट्स है ना, sum of roots, sum of roots बोले तो अल्फा प्लस बीटा, वो तो है यार माइनस बी बाय ए के इक्वल, और जो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है ना, product of roots, product of roots बोले तो अल्फा इंटू बीटा, वो है सी बाय ए के इक्वल। और हमारी जो गिवन Quadratic इक्वेशन है ना यार, a x square plus b x plus c equal to zero, ये इस क्वाड्रेटिक के सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की बात कर रहे हैं अपन। A x square plus b x plus c equal to zero अगर अपने पास एक Quadratic इक्वेशन है, इसके सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकालने का फॉर्मूला हम लोगों ने सीख लिया। अभी के अभी याद हो जाना चाहिए, किसी को याद नहीं है तो। माइनस, माइनस बी बाय ए और c by a, sum of root और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स का फॉर्मूला अपने को मिल जाता है। यार दिल से पूछ के देखो, तुम्हारे, तुम्हारा दिल बोलेगा कि यार आपने, आपने सम ऑफ रूट्स का फॉर्मूला बता दिया, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स का फॉर्मूला बता दिया, डिफरेंस ऑफ रूट का भी बताइए, है ना। मतलब डिफरेंस ऑफ रूट्स क्या होता है, मन करेगा जानने का। अभी बता देता हूं, बड़ा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ये दोनों तो लोगों को याद होते हैं, ये कम याद होता है। तो कम याद होता तो यार एकदम से एग्जाम में क्वेश्चन भी नहीं सॉल्व हो पाते फिर। Difference of roots, difference of roots का मतलब होता है अल्फा और बीटा का डिफरेंस। अल्फा और बीटा का डिफरेंस यार अल्फा माइनस बीटा भी आप निकाल सकते हो, बीटा माइनस अल्फा भी निकाल सकते हो। मैं यहाँ पे बात कर लेता हूं मॉडुलस अल्फा माइनस बीटा की, ठीक है ना। मतलब यार अपन डिफरेंस के मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। और आपने एक फॉर्मूला तो सुना होगा यार अलजेब्रा के अंदर, एक फॉर्मूला ये अलजेब्रा के अंदर तुमने जरूर सुना होगा, तुम बदमाश हो मुझे मालूम है, तुमने सुना ही होगा कि यार x माइनस वाई का स्क्वायर जो होता है ना, ये x प्लस वाई का स्क्वायर माइनस फोर एक्स वाई होता है। ये फॉर्मूला मुझे लगता है आप लोगों ने जरूर सुना होगा। और यार ये अगर आपको मालूम है ना कि x माइनस वाई का square x plus y square minus four x y होता है, और नहीं मालूम तो याद कर लो, इसको आप ओपन करके देखो यही मिल जाएगा, ठीक है ना। ओपन करके देख लो अगर भाई पे यकीन नहीं है तो, बाकी यकीन होना चाहिए तुमको। इसको जब आप ओपन करके देखोगे तो इसके बराबर मिल जाएगा, ठीक है। और यहां से यार देखो x माइनस वाई जो है ना वो देखोगे तो वो हो जाएगा under root of X plus y square minus four x y के इक्वल, ठीक है ना। यहाँ से स्क्वायर हटा तो इधर रूट आ गया, और यार ये एक पॉजिटिव चीज होती है तो इसको मोड एक्स माइनस वाई के बराबर लिखें तो ज्यादा तमीजदार बात लगेगी, ठीक है ना। तो मोड एक्स माइनस वाई जो है रूट एक्स प्लस वाई का whole square minus four x y लिखा जा सकता है, ठीक है। तो उसी तरीके से यार जो अल्फा माइनस बीटा का जो मोड है ना, इसको लिख सकते हैं अपन under root of alpha plus beta square minus four alpha beta, ठीक है ना। Alpha plus beta square minus four alpha beta लिख दिया। तो इसको जब अपन थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके देखते हैं, सिंप्लीफाई का मतलब अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू फिट कर देते हैं यार। अल्फा प्लस बीटा देखिए यहाँ देखने को मिल रहा है, तो अल्फा प्लस बीटा की value minus b by a यहाँ पे, यहाँ से उठाइए माइनस बी बाय ए को यहाँ फिट कर दीजिए, और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू जो है सी बाय ए है ना, ये यहाँ फिट कर दीजिए। तो यार यहाँ अल्फा प्लस बीटा की value minus b by a fit करके देखोगे तो ये b square by a square हो गया माइनस फोर, अल्फा बीटा की वैल्यू हो गई यार सी बाय ए, ठीक है ना। तो क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे आप डिनोमिनेटर में अगर अपन एलसीएम लेते हैं ना, डिनोमिनेटर में अगर अपन एलसीएम लेते हैं तो एलसीएम लेने के बाद यहाँ तो हो गया ए स्क्वायर, ऊपर रहा बी स्क्वायर माइनस, यहाँ पे आ गया फोर ए सी। अरे ये तो गजब हो गया यार, ये b square minus four a c बड़ी लवली चीज है यार, है ना। <laughs> ये जो b square minus four a c जो है ना, बड़ी लवली सी चीज है ये ये मतलब आती रहेगी क्वाड्रेटिक में। क्वाड्रेटिक अगर जानने का है ना तो डी को जान लीजिए, डी बोले तो डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट बोले तो don of quadratic, don of quadratic कौन है, डिस्क्रिमिनेंट डी, ठीक है ना। तो यार ये जो रूट है ना, रूट, इस रूट के नीचे ये जो b square minus four a c है ना, ये तो बन गया आपका डी फॉर डॉन, ठीक है। और ये जो ए स्क्वायर है ना, ए स्क्वायर के ऊपर रूट भी चढ़ा हुआ है, रूट के बाहर लाओगे तो यार ये ए हो गया, ठीक है ना, ए हो गया ये। और यार कायदे से तो ए पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकता है। मैं अगर पॉजिटिव डिफरेंस निकालना चाहता हूं तो यार इसको भी पॉजिटिव बना देना, थोड़ा सा दिल को अच्छा लगेगा। पॉजिटिव चीज पॉजिटिव के बराबर कंपेयर करते हैं ना तो भाई को बड़ा मजा आता है। तो यहां से देखिए difference of roots, difference of roots की अगर अपन बात करें ना यार, डिफरेंस ऑफ रूट्स वो होता है मोड अल्फा माइनस बीटा, और उसकी वैल्यू अपने को मिली, बड़ी छुटंकी वैल्यू मिली, root d by mod a, root d by mod a. अभी याद हो जानी चाहिए, ठीक है ना, अभी के अभी याद हो जानी चाहिए। Difference of roots, root d by root d by mod a, ठीक है। तो कुल मिलाकर के रूट्स में और Quadratic इक्वेशन के कोफिशिएंट्स में रिलेशन क्या होती है आपको एकदम भन्नाट तरीके से समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। फिर से बता देता हूं, sum of roots minus b by a सब लोग जानते हैं, product of roots c by a होता है सब लोग जानते हैं। डिफरेंस ऑफ रूट्स बोले तो पॉजिटिव डिफरेंस की बात कर रहे हैं, root d upon mod a, और डी क्या है, डिस्क्रिमिनेंट बोले तो डॉन ऑफ Quadratic इक्वेशन। इस डी से बड़े बड़े काम करवाएंगे अपन, ठीक है जी। चलते हैं आगे। तो ये बात अपने को समझ में आ गई कि कोफिशिएंट्स और रूट्स में क्या मेल होता है, क्या रिश्ता होता है। और इसके साथ यार ये, ये चीज भी मैं समझता हूं तुमको याद हो जानी चाहिए, ये जो कहानी है ना ये भी आपको याद हो जानी चाहिए, इसको भी याद रख लो। कभी अगर a x square plus b x plus c को ना इसके फैक्टर के टर्म्स में लिखना पड़े ना, तो सबसे पहले तो ये एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पे लिखो, ठीक है, फिर x minus first root into x minus second वाला रूट, ठीक है। इस चीज को भी आप याद रखें, इसको भी याद रखना है। उसके बाद फिर ये दोनों फॉर्मूला और ये वाला फॉर्मूला अपने को याद रखना है, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई कि कोफिशिएंट्स और, आ, रूट्स में क्या रिलेशन होता है। अब अपन बात करते हैं Nature of Roots। ये क्या चीज है भाई? Nature of roots, quadratic equation के रूट्स का नेचर, Quadratic इक्वेशन के रूट्स का नेचर कैसा कैसा हो सकता है। आपके पास a x square plus b x plus c equal to zero quadratic equation लिखी हुई है, ऑब्वियसली इसका ए जीरो नहीं हो सकता। तो इसके दो रूट निकाले थे अभी अपन ने, ठीक है ना। एक रूट तो अल्फा निकाला था, वो कितना आया था, minus b plus under root b square minus four a c upon two a. और दूसरा जो रूट है ना बीटा, दूसरा रूट बीटा निकाला था, वो आया था minus b minus under root b square minus four a c upon, upon two a. ये दो रूट्स अपन ने निकाल लिए थे श्रीधराचार्य मेथड से, ठीक है। अब यार इन प्यारे प्यारे दो रूट्स को देखो आप। अच्छा, इसको b square minus four a c जो है ना, इस b square minus four a c को तो यार इसको तो अपन डी भी लिख सकते हैं ना, तो इसकी जगह पे तो डी भी लिख देते हैं, इसकी जगह डी लिख देते हैं अपन। काय को इतना बड़ा लिखा b square minus four a c, ठीक है। इसकी जगह अपन ने भाई ने क्या लिख दिया, डी लिख दिया, ठीक है। इसकी जगह तो डी लिख दिया, ठीक है जी। ये हो गया minus b plus root d by two a और एक minus b minus root d by two a. यार एक बात बताओ आप, अगर ये जो डी है ना, ये जो डी है, अगर इस डी की वैल्यू जीरो हो जाए, अगर इस डी की वैल्यू जीरो हो जाए तो क्या होगा?
इस d की वैल्यू डॉन अगर जीरो हो जाए, क्वाड्रेटिक का डॉन अगर जीरो हो जाए, तो देखो ये तो हो गया जीरो, ये हो गया जीरो, क्या हो गया, जीरो हो गया। तो आप देखिए minus b by two a एक रूट आ गया और दूसरा भी minus b by two a ही आ गया। क्या आ गया, minus b by two a एक रूट हो गया और minus b by two a दूसरा रूट हो गया, दोनों रूट बराबर हो गए। अगर d जीरो हो जाता है किसी भी Quadratic इक्वेशन का, तो उस Quadratic इक्वेशन के दोनों रूट्स इक्वल हो जाते हैं। रूट्स इक्वल हो जाते हैं ऐसा बोल लीजिए, या रूट्स को इंसिडेंट हो जाते हैं ऐसा बोल लीजिए। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? Then roots, roots of the quadratic equation will be equal, will be equal, equal roots हो जाएंगे, इक्वल या फिर बोल दीजिए कोइंसिडेंट रूट्स, कोइंसिडेंट रूट्स, ठीक है। अगर तो d जीरो हो जाएगा, और यहां पे यार दो बातें और नोट करने वाली हैं। D जीरो हो गया तो दो रूट इक्वल हो जाएंगे। अब जीरो के अलावा दो प्रकार के नंबर्स और होते हैं, एक होते हैं पॉजिटिव नंबर्स, दूसरे होते हैं नेगेटिव नंबर्स। D जीरो होने पे रूट्स इक्वल होंगे और डी आर अगर पॉजिटिव हो जाए या फिर नेगेटिव हो जाए तब कैसे रूट्स होंगे उसकी बात भी कर लेते हैं। D पॉजिटिव होगा और d नेगेटिव होगा तब क्या होगा ये भी देख लेते हैं। और यहां पे यार एक चीज बता दूं आपको मैं, ये जो सारी थ्योरी चल रही है ना, सारी थ्योरी चल रही है ये तभी वैलिड है, ये थ्योरी तभी वैलिड है अगर ये जो कोफिशिएंट्स है ना ए बी सी, ये जो कोफिशिएंट्स है ना यार, ये रियल होने जरूरी हैं। ये कोफिशिएंट्स जो है ना ये रियल होने जरूरी हैं। ए बी सी, ये कोफिशिएंट्स क्या होने जरूरी हैं, ये रियल होने जरूरी हैं। ये बात अपने को नोटिस करनी है यार। ए तो जीरो नहीं होना चाहिए, और इसके साथ के साथ अगर बात करें ना तो ए बी सी रियल होने बहुत जरूरी है। ए बी सी जो है वो रियल होने बहुत जरूरी है, ए जीरो नहीं होना चाहिए और इसी के साथ ए बी सी का रियल होना बहुत जरूरी है। ये बात अपने को समझनी है। यहाँ पे ए बी सी की वैल्यूज अगर कॉम्प्लेक्स नंबर्स हो जाए, मतलब इमेजिनरी नंबर्स अगर हो जाती हैं, तो यार उस केस में फिर डी ग्रेटर देन और लेस देन पे क्या होगा वो फिर अलग कहानी हो जाएगी। यहां अपन सीख रहे हैं quadratic equations which are expressed over real coefficients, जिनके कोफिशिएंट्स जो है ना वो रियल नंबर्स हो, ठीक है ना यार। तो देखो यार डी अगर पॉजिटिव होगा ना, इस मासूम डी को देखिए आप, अगर ये पॉजिटिव होगा तो रूट के नीचे की चीज पॉजिटिव हो जाए तो वो रियल नंबर होती है। एक नंबर का रियल होना और इमेजिनरी होना, कॉम्प्लेक्स नंबर की कहानी याद है कि नहीं? हमारा पुराना दोस्त कॉम्प्लेक्स नंबर आपको याद होगा। रूट के नीचे की कहानी अगर नेगेटिव हो जाती है तो ये बन जाता है इमेजिनरी, और रूट के नीचे की कहानी पॉजिटिव रहती है तो नंबर रहता है हमारा रियल नंबर। तो यहाँ पे खेल बिल्कुल वैसा का वैसा है कि अगर d पॉजिटिव होगा, d पॉजिटिव होगा तो ये वैल्यू रियल है, हो जाएगी, और ये बेचारी तो दोनों रियल है ही, तो कंप्लीट वैल्यू जो है वो रियल हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? और d अगर नेगेटिव होगा ना, d अगर नेगेटिव, अच्छा d पॉजिटिव होगा तो ये भी रियल, ये भी रियल, और d अगर नेगेटिव है, d नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, तो ये क्या हो जाएगा? इमेजिनरी हो जाएगा, ये इमेजिनरी हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? इमेजिनरी हो जाएगा। तो यार ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो d अगर पॉजिटिव है then, then roots of the quadratic equation will be real, real तो होंगे ही, रियल तो होंगे ही, एंड डिस्टिंक्ट भी होंगे, एंड डिस्टिंक्ट भी होंगे, अलग-अलग भी होंगे। D इक्वल टू जीरो जब हुआ ना तो roots of the quadratic equation will be equal, equal तो होंगे ही और रियल तो होंगे ही, ठीक है ना, इक्वल होंगे और रियल भी होंगे, इक्वल एंड रियल। तो रियल भी लिख लें साथ में, क्योंकि कोफिशिएंट मैंने लिख दिया कि तीनों कोफिशिएंट ए बी सी अगर रियल होंगे ना तो डी जीरो होने पे रियल रूट तो आने ही आने हैं, मगर इक्वल भी आने हैं, ठीक है। और डी ग्रेटर देन जीरो पे, डी ग्रेटर देन जीरो पे रियल के साथ दो अलग-अलग रूट्स होंगे। डी अगर अलग, डी अगर जीरो से बड़ा होगा ना, जीरो से बड़ा होगा तो इसका आंसर अलग आएगा और इसकी वैल्यू अलग आएगी, साफ-साफ देख भी सकते हैं बात अपन, ठीक है। और अगर डी नेगेटिव हो जाए ना, डी नेगेटिव हो जाए then roots will be imaginary, roots will be distinct and imaginary. Imaginary roots होंगे और डिस्टिंक्ट तो होंगे ही होंगे, ठीक है ना, इमेजिनरी और डिस्टिंक्ट रूट्स होंगे। तो यार ये समझ में आना चाहिए कि d की वैल्यू पे ना Nature of Roots किस प्रकार से डिपेंड करते हैं, ठीक है। D अगर जीरो है, d अगर जीरो है इक्वल रियल रूट्स होंगे, d ग्रेटर देन जीरो है तो रियल रूट्स होंगे मगर डिस्टिंक्ट होंगे, d लेस देन जीरो है इमेजिनरी रूट्स होंगे, डिस्टिंक्ट रूट होंगे। सबसे पहले तो यार कमेंट करके ये बता दो कि आपको अभी तक का समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा, Nature of Roots तक की बात सारी समझ में आ रही कि नहीं आ रही, ठीक है ना। आप एक बार कमेंट करके बता दीजिए, मुझे लगेगा कि हाँ इतनी बात आपको समझ में आई है, ठीक है। मूव करते हैं आगे यार। जैसे, जैसे देखिए मैं एक Quadratic Equation आपको दे रहा हूं, x square minus two x plus four equal to zero, और मैंने आपसे कहा कि इसके रूट्स बताइए यार, आप इसके रूट्स फाइंड आउट करके बताएं। तो आप बता दोगे श्रीधराचार्य फॉर्मूला से x equal to minus b Plus minus b square minus four a c upon two a. तो इसका जो एक रूट आया वो आया टू। अच्छा पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। फोर माइनस सिक्सटीन हो गया माइनस ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व जो है ना माइनस ट्वेल्व, इसका जो रूट है इसको लिख सकते हैं आप two into root three into root minus one. तो ये हो गया आपका टू रूट थ्री आयोटा, ठीक है ना। आप लोगों के लिए मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करके दिखा दिया। अपॉन में लिखा है टू, अपॉन में लिखा है टू, तो यहाँ पे यार आप रूट देखोगे ना तो टू तो कैंसिल हो गया, तो एक रूट तो हो गया one plus root three iota और दूसरा हो गया one minus root three iota, दूसरा हो गया one minus root three iota. ये आ गए रूट्स। आप देखिए इमेजिनरी रूट्स आए हैं, क्या आए हैं? इमेजिनरी रूट्स। तो जरूर इसका जो डी है वो नेगेटिव रहा होगा, बिल्कुल था जी, ये था डी इसका, इसका जो डी था ना, इसका जो डी था वो नेगेटिव था माइनस ट्वेल्व, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली इसके जो रूट्स होंगे वो क्या होंगे? रूट्स होंगे वो इमेजिनरी होंगे। रूट्स इमेजिनरी क्यों होंगे? रूट्स इमेजिनरी क्यों होंगे? क्योंकि इसका जो डी है ना यार, ये नेगेटिव है, ठीक है। मैं आपको एक बड़ी खास बात यहां बताना चाहता हूं कि जो इमेजिनरी रूट्स होते हैं ना, इमेजिनरी रूट्स वो हमेशा पेयर में होते हैं। किसमें होते हैं? पेयर में। एक इमेजिनरी रूट कहीं नहीं मिलेगा आपको। इमेजिनरी रूट अगर मिलेंगे तो दो इमेजिनरी रूट ही मिलेंगे। अगर एक रूट इमेजिनरी हो गया तो दूसरा भाई उसका साथ में चलता है उसके। इमेजिनरी रूट्स हमेशा पेयर में लाई करते हैं। मैंने आपको बताया है यहाँ पे कि इमेजिनरी रूट्स अगर होंगे ना तो वहां पे डिस्टिंक्ट टू रूट्स होंगे, है ना, मतलब दो अलग-अलग रूट्स होंगे वहां पे, एक इमेजिनरी रूट नहीं चलता। इमेजिनरी रूट्स जो होते हैं ना वो जैसे गूंस होते हैं ना, गूंस गुंडे होते हैं, एक नहीं रहते, वो झुंड में रहते हैं। उसी प्रकार से इमेजिनरी रूट्स अकेला नहीं मिलता कहीं पे भी, डोन है पूरा एकदम बड़ा बदमाश है इमेजिनरी रूट। तो इमेजिनरी रूट जो है ना जब भी निकलता है तो पूरी गैंग लेके चलता है साथ में, ठीक है। तो इमेजिनरी रूट्स हमेशा पेयर में मिलते हैं, ये बात यहां से सीखने वाली है। Imaginary roots always lie in a pair, imaginary roots always lie in a pair. Imaginary roots हमेशा पेयर में लाई करते हैं। और ये बात सिर्फ तभी सच है, ये बात सिर्फ तभी सच है कि अगर, अगर कोफिशिएंट्स जो हैं वो रियल होने चाहिए। यहाँ पे देख लो कोफिशिएंट्स जो थे वो रियल थे। और यार ये बात सिर्फ क्वाड्रेटिक के लिए ही वैलिड नहीं है, ये बात क्यूबिक के लिए, बाय क्वाड्रेटिक के लिए, किसी भी पॉलिनोमियल के लिए वैलिड है, ठीक है ना। Coefficients must be real, coefficients must be real. एक बात तो ये समझ में आनी चाहिए। And this is valid for any polynomial, This is valid, ये किसी भी पॉलिनोमियल के लिए वैलिड है statement. This is valid for any polynomial. कहने का मतलब ये हुआ कि हर पॉलिनोमियल के लिए ये बात वैलिड होती है कि जो इमेजिनरी रूट्स होते हैं ना वो हमेशा आपको पेयर में मिलेंगे। देखिए इसके लिए बस एक कंडीशन होनी चाहिए कि जो कोफिशिएंट्स है ना, कोफिशिएंट्स रियल होने चाहिए। तो यार ये चीज़ ना एकदम भन्नाट तरीके से नोट कर लो आप, है ना। ये तो एक बड़ा शानदार जो है, शानदार पॉइंट हो गया, नोट करने वाला पॉइंट हो गया ये। इसको तो यार एकदम मक्खन तरीके से नोट कर लो, याद होना चाहिए ये। ये जो लाइन है ना, ये लाइन एकदम याद हो जानी चाहिए आपको। I hope आप सब लोग नोट्स बना रहे होंगे। आपको बता दूं कि यार Quadratic इक्वेशन के नोट्स तो बनाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप लोग Quadratic इक्वेशन के नोट्स नहीं बना रहे ना तो बिल्कुल मजा आना बंद हो जाएगा फिर। Quadratic इक्वेशन एक ऐसा चैप्टर है, इसके नोट्स तो यार बनाने ही चाहिए, मतलब क्वाड्रेटिक के नोट्स बनाना बहुत जरूरी होता है, है ना। क्वाड्रेटिक के सारी चीजें अगर पॉइंट बाय पॉइंट अगर आप लिखोगे ना नोट्स में, और उसके बाद फिर आप अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, यार इससे आपका अलजेब्रा अच्छा हो जाएगा। अलजेब्रा स्ट्रॉन्ग करने में भी क्वाड्रेटिक मदद देती है। और अलजेब्रा के बाद जब अपन यहाँ पे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ेंगे ना, पैराबोला वगैरह सीखेंगे, वहां पे भी क्वाड्रेटिक का स्ट्रॉन्ग होना बहुत जरूरी है। चलिए वापस आते हैं यहाँ पे। इमेजिनरी रूट्स पेयर में मिलते हैं, कोफिशिएंट रियल होने चाहिए मगर, और ये बात सिर्फ क्वाड्रेटिक के लिए ही नहीं बल्कि किसी भी पॉलिनोमियल के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है ना। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि, कि if a biquadratic polynomial, अब पॉलिनोमियल लिख दिया तो इसका मतलब रियल कोफिशिएंट होंगे ही। If a biquadratic polynomial, if a biquadratic polynomial have the roots, have the roots 1 minus 1 and 2 iota, then find the polynomial. Biquadratic polynomial equation, ठीक है ना, बाइक्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इक्वेशन की बात हो रही है, biquadratic polynomial equation, then find the polynomial equation, then find the polynomial equation, then find the polynomial equation. ये क्वेश्चन अभी ट्राई करेंगे अपन, ठीक है, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी चीज और बता देता हूं आपको मैं। इससे पहले एक छोटी सी नोट करने वाली चीज और बता देता हूं। यहाँ पे एक और चीज नोटिस में लानी है अपने को, यहाँ पे एक और चीज नोटिस में लानी है अपने को कि अगर एक रूट कोई कॉम्प्लेक्स नंबर z है ना तो दूसरा उसका कॉन्जुगेट है। दूसरा उसका क्या है? कॉन्जुगेट है। इमेजिनरी रूट्स पेयर में मिलते हैं, ये तो एक बात हो गई। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो एक दूसरे के कॉन्जुगेट भी होते हैं। क्या होते हैं? कॉन्जुगेट होते हैं। मतलब अगर एक root a plus b iota होगा ना तो दूसरा ए माइनस बी आयोटा होगा। तो यहाँ पे ये बात भी मेंशन करने वाली है, ये बात भी मेंशन करने वाली है, नोट करने वाली है कि if one root is, if one root is a plus b iota, then other root will be a plus b iota, then other root will be, other root will be a minus b iota. ठीक है ना, यहाँ पे a और b जो हैं ये रियल नंबर्स हैं भाई। अपना आदत है कि सारी कंडीशन अपन एकदम देख के सारी चीजें लिख के चलते हैं, आप सारी बातों पे बारीकी से ध्यान दिया करें, ठीक है, ठीक है ना, कि अगर एक रूट जो है a प्लस बी आयोटा है ना, तो दूसरा root a minus b iota होता है। कहने का मतलब ये है कि इमेजिनरी रूट्स जो मिलते हैं ना वो एक दूसरे के कॉन्जुगेट्स होते हैं, ठीक है ना। Imaginary roots, two imaginary roots which are, which are lying in a pair, they are conjugate of each other, ठीक है ना, ये बात कहना चाह रहा हूं मैं। Two imaginary roots, two imaginary roots, two imaginary roots lying in a pair are conjugate of each other. Conjugate तो पढ़ा है ना यार कॉम्प्लेक्स नंबर में आप लोगों ने, कॉन्जुगेट ऑफ ईच अदर, एक दूसरे के क्या होते हैं वो कॉन्जुगेट होते हैं, ठीक है जी। Two imaginary roots lying in a pair are conjugate of each other, ठीक है जी। तो यार चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि आपको खुद ब खुद ये क्वेश्चन ट्राई करना चाहिए। तो यार इस क्वेश्चन को ट्राई करें और ट्राई करके कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में आप अपना आंसर पोस्ट करें, ठीक है। कमेंट बॉक्स में अपना आंसर पोस्ट करें। और जो लोग कमेंट बॉक्स में रेगुलरली आंसर पोस्ट करते हैं, यार देखो इसका मतलब वो इन्वॉल्व तो हैं लेक्चर में और सारे लेक्चर्स देखते हैं, तो यार बड़ी अच्छी बात है ये, अच्छी हैबिट है ये कि आप पूरा इन्वॉल्व रहते हो और तभी आप सीख भी पाओगे, ठीक है ना। अदरवाइज आप जो है लैग कर जाओगे अगर आप कैजुअल ले लोगे कि नहीं यार क्या ही करेंगे आंसर निकाल के, क्या ही करेंगे क्वेश्चन निकाल के, मैं तो निकाल ही दूंगा अभी, सर तो निकालेंगे ही अभी, मैं तो निकालूंगा ही भाई, मैं तो बहुत क्वेश्चन निकालता हूँ। इंपॉर्टेंट है कि आप इस क्वेश्चन को निकालें। तो इस क्वेश्चन को यार अटेम्प्ट करके कमेंट बॉक्स में जरूर अपना आंसर जो है कमेंट करें। If a biquadratic polynomial equation have the roots, तीन रूट्स दे रखे हैं, बाई क्वाड्रेटिक होती है डिग्री चार की पॉलिनोमियल, तो यार इसके चार रूट होने चाहिए, ठीक है ना, चार रूट होने चाहिए। तो इसके रियल रूट्स तो हैं वन और माइनस वन, ठीक है ना, रियल रूट तो कितने हैं, वन और माइनस वन, और इमेजिनरी रूट जो है एक रूट तो टू आयोटा है, तो और, और ये पेयर में मिलते हैं, और पेयर में भी इसका जो सेकंड होगा ना रूट इमेजिनरी, वो इसका कॉन्जुगेट होगा। क्या होगा, टू आयोटा का कॉन्जुगेट, मतलब माइनस टू आयोटा होगा। तो सबसे पहली बात तो ये समझने वाली है, जो फोर्थ रूट होगा ना, फोर्थ रूट वो होगा टू आयोटा। सबसे पहले तो ये बात समझनी है, fourth root will be, fourth root will be minus two iota, ठीक है। अब चारों रूट मिल चुके हैं यार, अगर चारों रूट मिल गए हैं ना तो पॉलिनोमियल तो आसानी से मिल जाएगा। कैसे मिल जाएगा आसानी से? क्योंकि यार देखिए x इक्वल टू वन अगर रूट है ना तो इसका मतलब x माइनस वन इसका फैक्टर होगा, x equal to minus one root है तो x प्लस वन फैक्टर होगा, x equal to two iota root है तो x minus two iota factor होगा, x माइनस टू आयोटा अगर इसका रूट है तो x plus two iota factors होगा। तो x minus one, x plus one, x minus two iota, x plus two iota will be the factors, will be the factors of, will be the factors of the polynomial, will be the factors of the polynomial. कौन सी पॉलिनोमियल, कौन सी पॉलिनोमियल? बाय क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ठीक है ना, बाय क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। कौन सी polynomial? By quadratic polynomial, by quadratic polynomial. और यार अगर ये सारे फैक्टर मिल गए ना तो पॉलिनोमियल इक्वेशन तो मिल ही जाएगी। Hence the polynomial equation will be, hence the required polynomial equation will be, तो यार जो रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल इक्वेशन होगी ना, required polynomial equation will be, कौन सी पॉलिनोमियल इक्वेशन होगी? सारे फैक्टर, सारे फैक्टर मिल गए तो यार अपने को पॉलिनोमियल इक्वेशन भी मिल गई, यूं समझो आप। ये देखिए अपने को पूरी पॉलिनोमियल इक्वेशन भी आप यूं समझ लीजिए मिल गई है। ये होगी पॉलिनोमियल इक्वेशन, ठीक है ना। अब देखिए मल्टीप्लाई कर देते हैं, a minus b a plus b का फॉर्मूला लगा, x minus a x plus a हो गया एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, x plus a x minus a, तो ये हो गया x square minus two iota का होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस फोर हो जाएगा इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर माइनस वन और x square plus four, x square minus one और एक्स स्क्वायर प्लस फोर, इनको मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं क्या आएगा। X square minus one x square plus four equal to zero है। इनको जब आप मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स की पावर फोर x की power four minus one x square plus four x square plus three x square minus four equal to zero, ठीक है। इन दोनों ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करोगे, सिंप्लीफाई करोगे तो हो गया x की power four plus three x square minus four. ये हमारी है polynomial equation, by quadratic polynomial equation जो हमको चाहिए थी। करेक्ट है जी, करेक्ट है एकदम भन्नाट तरीके से। तो यार कुल मिलाकर के अपने को ये समझ में आ गया कि जो अपने इमेजिनरी रूट्स जो होते हैं वो पेयर में होते हैं भाई, है ना। और पेयर में भी कैसे होते हैं, एक अगर ए प्लस आयोटा बी है तो दूसरा ए माइनस आयोटा बी होगा, एक दूसरे के कॉन्जुगेट होंगे, ठीक है। चलिए बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया। चलिए बात समझ में आ गई आपको। तो चलो मैं तुमको एक होमवर्क दे देता हूँ, एक क्वेश्चन मैं तुमको होमवर्क दे, Nature of root में यार बड़ी लंबी कहानी है, इस कहानी को आगे नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। इस लेक्चर में अपन इतना ही सीखेंगे। छोटे छोटे दो होमवर्क दे देता हूँ यार। Question number one, if the product of root of the quadratic equation, इस Quadratic इक्वेशन के रूट्स का प्रोडक्ट अगर थ्री है तो m की वैल्यू बताएं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कमेंट कैसे करना है आपको, आपको कमेंट कैसे करना है मैं बता देता हूं। कमेंट आपको कैसे करना है, आपको कमेंट करना है, आ, आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर वन, ऐसे लिखना है, उसके बाद आंसर, और आंसर के आगे लिखना है ऑप्शन। अगर मान लो आपका ऑप्शन ए है तो आप आंसर के आगे ए लिख देंगे, ठीक है। बी है तो आप ऐसे करके बी लिख देंगे, ठीक है। यूं करना है कमेंट, ठीक है जी। और एक और क्वेश्चन होमवर्क में है यार, इसको भी देखते हैं कितने लोग सही कर पाते हैं। इसका कमेंट भी बिल्कुल इसी तरीके से होना चाहिए। इसका आंसर कमेंट आप करेंगे तो कैसे होना चाहिए, आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर टू और उसके नीचे लिखना है आंसर, और आंसर के आगे लिख देना ऑप्शन। मान लो सी ऑप्शन सही है तो सी लिख दिया, डी सही है तो डी लिख दिया, यूं करके, ठीक है जी। तो ये दो क्वेश्चन होमवर्क में है। I hope आप इन दोनों के दोनों क्वेश्चंस को ट्राई करोगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये भी बता दें कि आप लोगों को पूरी बात समझ में आ गई क्या। पिछले लेक्चर में आप लोगों ने बताया था कि हाँ पूरी बात एकदम सारी टर्म्स एकदम भन्नाटली जो है आपको समझ में आ गई। तो यार इस वाले लेक्चर में ही बता दें ताकि मुझे पता चलता रहे कि मेरे बच्चों को सब कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है और मैं एक सुकून की नींद सो सकूँ, ठीक है। तो यार ये दोनों के दोनों जो क्वेश्चंस है ना, ये आप ट्राई करके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। और यार खुशखबरी तुम्हारे लिए है एक तो कि यार most awaited lecture on sigma, sigma पे यार लेक्चर आ रहा है इस मंडे को, ठीक है। अभी जो कमिंग मंडे है ना, सिग्मा पे लेक्चर ला रहा हूँ मैं, और मंडे को सिग्मा पे लेक्चर आ रहा है, सिग्मा पे लेक्चर आ रहा है ऑन मंडे मंडे को six P M, Monday six P M, साँसें थाम लीजिए और नोट कर लीजिए, मंडे सिक्स पी एम सिग्मा पे लेक्चर आ रहा है। और यार लोकस पे लेक्चर आ रहा है, लोकस है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर का जो ज्योमेट्रिकल पार्ट है लोकस, ये कॉम्प्लेक्स में भी यूज होता है, कोऑर्डिनेट में भी यूज होता है। तो मैंने सोचा स्पेशल एक लेक्चर इसको डेडिकेट कर दिया जाए। तो यार लोकस पे ट्यूसडे को एक लेक्चर आ रहा है, मंडे और ट्यूसडे वाले फाड़ू लेक्चर होंगे यार, तो बड़े जरूरी हैं, इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। और एक और चीज यार, एक स्ट्रैटेजी वीडियो भी आ रही है, स्ट्रैटेजी, एक स्ट्रैटेजी वीडियो भी आ रही है, स्ट्रैटेजी वीडियो, स्ट्रैटेजी वीडियो भी आ रही है एक, ये भी अभी चार पाँच दिन में आ जाएगी यार। ये किस दिन आएगी ये भी मैं बता दूँगा, इनफैक्ट ये मंडे मॉर्निंग में आएगी। स्ट्रैटेजी वीडियो भी आ रही है यार मंडे मॉर्निंग में, मंडे मॉर्निंग एग्जैक्ट टाइम मैं कल के लेक्चर में बता दूँगा, ठीक है ना। मंडे मॉर्निंग में एक स्ट्रैटेजी वीडियो आएगी यार कि ये जो पूरा कोर्स है ना, इसका लुत्फ कैसे उठाया जाए, प्रैक्टिस कहाँ से की जाए। और यार स्ट्रैटेजी वीडियो जो होगी ना, इसमें सवाल जवाब, सवाल जवाब वाला सेक्शन भी होगा यार डिटेल में। अभी तक का पिछला वीक रहा है, उससे पहले की भी एक दो दिन रहे हैं, तो यार ये पिछले सात आठ दिनों में जो भी क्वेरीज आपने पूछी है ना, मंडे मॉर्निंग वाले वीडियो में सवाल जवाब वाला सेक्शन डाल दूँगा यार, उसमें सारी तुम्हारी क्वेरी मैं कवर कर दूँगा, ठीक है ना। आऊँगा मैं मंडे को एक स्ट्रैटेजी वीडियो कैसे पढ़ना चाहिए, किस टॉपिक का कितना वेटेज है, क्या स्टडी प्लान होना चाहिए, इफेक्टिवली कैसे बच्चे पढ़ते हैं, जेई कैसे क्रैक हो सकती है। देखिए यार लिमिटेड टाइम इस कोर्स का है, तो लिमिटेड टाइम में अपने को यार एकदम अच्छा परफॉर्म करना है ना। मेरे पास भी आप देखोगे ना तो मेरे पास भी कम समय है, मेरे पास भी देखिए तीन महीने हैं बस, तीन कितना कितना टाइम मिला अपने को, दिसंबर अपने को मिला है, ठीक है, नवंबर में शुरू हुआ था क्या कोर्स, दिसंबर एक पूरा मिला अपने को, हाँ जनवरी फरवरी मिली, तो तीन महीने में अपन यार बारह महीने का कोर्स खत्म कर रहे हैं। मतलब ट्वेल्व मंथ्स का जो कोर्स है ना, वो तीन साढ़े तीन मान लेते हैं, थ्री पॉइंट फाइव मान लेते हैं एक मिनट के लिए, एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं आ रहा तीन साढ़े तीन कितना टाइम हो चुका है, मतलब कितना टाइम लगेगा इसमें। तो यार साढ़े तीन महीने में बारह महीने का कोर्स खत्म कर रहे हैं, और वो भी पा-, अपन पाँच दिन एक एक वीडियो के माध्यम से कवर कर रहे हैं, और फिर भी अगर कवर कर लेते हैं अच्छी प्लानिंग के थ्रू, है ना, लेक्चर प्लानिंग मैं बड़ी सोच समझ के करता हूँ, तो यार एकदम मज़ा आ जाएगा। मैं कहूँगा मतलब एक अचीवमेंट होगी, ये एक अचीवमेंट होगी, ठीक है। तो बहुत ही शानदार। तो यार ये सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको अपडेट कर दिया है। और दोस्तों इसी प्रकार से हँसते रहें, मुस्कुराते रहें, खिलखिलाते रहें, खिलखिलाते रहें, दुनिया को हंसाते रहें, आसपास के लोगों में खुशियां बांटते रहें, एक लंबी सी हँसी के साथ, मोटी मोटी आँखें, लंबी सी मुस्कान के साथ। आज के इस लेक्चर को विदा कहने का वक्त आ चुका है। बाय बाय, टेक केयर, दुआओं में याद रखना।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.